Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग SSC CGL 2021 एग्जाम के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं स्टैटिक जीके का। ओके, स्टैटिक जीके का समझिए एक तरह से बार बार पूछे जाने वाला ये रामबाण प्रश्न है और टोटल जो है 100 एमसीक्यू क्वेश्चन है। और उम्मीद है कि इस 100 एमसीक्यू क्वेश्चंस में से बहुत सारे क्वेश्चंस जो है ये आपके CGL 2022 के एग्जाम में रिपीट होगा। ठीक है, तो देखते हैं कि ये जो 100 क्वेश्चंस है इसमें आपका कितना क्वेश्चंस करेक्ट होता है। एक तरह से आप लोगों का रिवीजन टेस्ट है ये, क्योंकि आप भी जानते हैं कि एग्जाम आपके सामने है, बहुत कम टाइम है, तो ये आपके लिए रिवीजन टेस्ट है। तो आप रेडी हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, what is the name of the highway that connects China to Pakistan? तो चीन को पाकिस्तान से जोड़ने वाले राजमार्ग का क्या नाम है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, क्या होगा राइट आंसर? तो जो हाईवे है उसका नाम है काराकोरम हाईवे। यही वो हाईवे है जो कनेक्ट करता है चाइना को पाकिस्तान के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following tribes practice polyandry? Okay, तो कौन सी जनजाति है जो बहुपति प्रथा का अभ्यास करती है? ठीक है, जिसके एक से ज्यादा पति होते हैं, तो ये कौन सा वो ट्राइब है जो फॉलो करता है, इसका नाम क्या है? राइट आंसर होगा जौनसारी, यही वो ट्राइब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following rivers is known as the Dakshin Ganga and Vriddha Ganga? Okay, तो वो कौन सी नदी है जिसको दक्षिण गंगा और वृद्धा गंगा के नाम से जाना जाता है? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? गोदावरी। वेरी गुड, सबका सही आ रहा है answer. Which river finally falls into Arabian Sea? तो वो कौन सी नदी है? आप जानते हैं कि इधर है आपका बे ऑफ बंगाल और इधर है आपका, ठीक है, अरेबियन सी। तो इधर जो है आपका कौन सा वो रिवर फाइनली फॉल करता है? तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? ताप्ती नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kham Suang is a popular folk drama performed by which tribe? तो खम स्वांग किस जनजाति द्वारा किया जाने वाला एक लोकप्रिय नाटक है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? कोरकू। नेक्स्ट है, the Jnanpith award is given for excellence in which of the following fields? तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सोशल वर्क के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mayur was in the news as it got GI tag, it is a variety of dash. तो मयूर जीआई टैग मिलने के कारण चर्चा में है, यह डैश की एक किस्म है। तो किसका किस्म है ये? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जैगरी का। नेक्स्ट है, in which state for the rock shelters of Bhimbetka UNESCO site located. तो भीमबेटका जो है यूनेस्को साइट ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये है आपको कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Brihadeeswara temple is located in which of the following states. तो ये टेम्पल कहाँ है? ये आपको मिलेगा तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, from where does the river Chambal originate. तो जो चंबल नदी है ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ठीक है, कहाँ से निकलती है चंबल नदी? चंबल नदी निकलता है आपका कहाँ पे? जानापाव हिल से। ओके, नेक्स्ट है, what is the currency of Malaysia. Malaysia का करेंसी का नाम क्या है, है ना? चार ऑप्शन दिया हुआ है, कंफ्यूज नहीं होना, राइट आंसर पर टिक करना है आपको। तो ऑप्शन नंबर डी होगा यहाँ पर, मलेशियन रिंगिट। नेक्स्ट है आपका Kailasa temple at Ellora was built by dash. तो एलोरा का जो है कैलाश मंदिर ये किसके द्वारा बनाया गया था? तो किसके द्वारा बनाया गया था? तो कृष्ण वन के द्वारा बनाया गया था ये कैलाश टेम्पल एलोरा का। कहाँ है? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, Virupaksha temple in Hampi is dedicated to which Hindu god. तो हम्पी में विरूपाक्ष मंदिर किस हिंदू भगवान को समर्पित है? तो ये समर्पित है किसको? लॉर्ड शिवा को। नेक्स्ट है, new development bank was established in. New development bank की स्थापना जो है ये कब हुई थी? तो ये हुआ था आपका जुलाई 2015 में न्यू डेवलपमेंट बैंक का स्थापना। नेक्स्ट है, पंजाब नेशनल बैंक का टैगलाइन क्या है? सब बैंक का अपना एक टैगलाइन होता है, तो पंजाब नेशनल बैंक का टैगलाइन क्या है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? The name you can bank upon. Okay, the name you can bank upon, यह है टैगलाइन। नेक्स्ट है, what is the tagline of City Union Bank Limited. तो सिटी यूनियन बैंक का जो है इसका टैगलाइन क्या है? सिटी यूनियन बैंक का टैगलाइन क्या है? तो यह है trust and excellence since 1904। क्या है? Trust and excellence since 1904। When was State Bank of India established? भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना जो है ये कब हुई थी? स्टेट बैंक की स्थापना कब हुआ था? तो राइट आंसर क्या है? 1955 में हुआ था स्टेट बैंक का स्थापना।
ओके, नेक्स्ट है कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा मुख्यालय? ये मिलेगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है मीनाक्षी टेम्पल, ये किस राज्य में स्थित है? मीनाक्षी टेम्पल, मीनाक्षी टेम्पल जो है ये है कहाँ पर? तमिलनाडु में है मीनाक्षी टेम्पल। नेक्स्ट है Jagannath temple is located in which state? Jagannath temple ये कहाँ पर है? ये है आपका उड़ीसा में। नेक्स्ट है in which state Padmanabha Swamy temple is located? तो ये टेम्पल कहाँ पे है? ये आपको केरल में है। Ranthambore fort is located in which of the following states? Ranthambore fort ये किस राज्य में स्थित है? रणथंभौर ये आपको पड़ेगा राजस्थान में। नेक्स्ट है Ugadi is the most exclusive festival of which of the following states? तो उगादी जो है ये निम्नलिखित में से किस राज्य का सबसे विशिष्ट त्यौहार है? उगादी आपको हो जाएगा आंध्र प्रदेश का। नेक्स्ट है Mundra thermal power station is located in which state? Mundra thermal power station ये कहाँ पर है? ये आपको आएगा कहाँ पर? गुजरात में। नेक्स्ट है who is the present governor of Manipur? Manipur के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? मणिपुर के राज्यपाल कौन है? इनका नाम है, यहाँ पर आंसर दिया हुआ है none of the, none of the above. तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, ये आपको कमेंट करके बताना है। देखते हैं कितने लोगों को इसका जवाब मालूम है मणिपुर के गवर्नर का। नेक्स्ट है in which of the following states Indira Sagar dam is located? तो इंदिरा सागर डैम ये कहां पर लोकेटेड है? तो राइट आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है आपका in which of the following states, ठीक है, Mehao wildlife sanctuary is located. तो मेहाओ वन्य जीव अभयारण्य ये कहां पर स्थित है? ये आपको कहां है? तो आंध्र प्रदेश में है Mehao wildlife sanctuary. In which of the following states, ठीक है, Samaspur bird sanctuary is located. Samaspur पक्षी अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश में है ये बर्ड सेंचुरी। नेक्स्ट है to which river basin the city Srinagar is located. तो श्रीनगर शहर किस नदी बेसिन में स्थित है? तो क्या हो जाएगा? झेलम, ठीक है, झेलम। इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? Where is the headquarter of Indian Bank? Indian Bank का हेडक्वार्टर है आपका चेन्नई में। नेक्स्ट है आपका Balphakram national park is located in which state? ठीक है, तो बालफक्रम राष्ट्रीय उद्यान ये किस राज्य में स्थित है? मेघालय में है। यूएई का करेंसी क्या है? Okay, what is the currency of UAE? UAE का करेंसी आपका क्या है? तो दिरहम है। नेक्स्ट है Singur dam has been built in which state? तो सिंगूर बांध किस राज्य में बनाया गया है? तो राइट आंसर क्या होगा? तेलंगाना। नेक्स्ट है Koli dance is the traditional folk dance of which state? Okay, तो कोली डांस किस राज्य का जो है पारंपरिक लोक नृत्य है? तो महाराष्ट्र का है। लावनी भी महाराष्ट्र का है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का टैगलाइन क्या है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का टैगलाइन क्या है? तो इसका टैगलाइन है आपका pure banking nothing else. Okay, headquarter आपको जानते ही हैं मुंबई में है। एसबीआई का हेडक्वार्टर फाउंडेड हुआ था फर्स्ट जुलाई 1955 को। नेक्स्ट है in which year India has become a member of United Nation? Bharat किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बना? किस वर्ष बना था? तो 1945 में सदस्य बना था भारत यूनाइटेड नेशन का। नेक्स्ट है इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहाँ है? Okay, international criminal police organisation, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये है आपका लियोन में। नेक्स्ट है doctor Salim Ali bird sanctuary is located in which state? Salim Ali पक्षी अभयारण्य ये किस राज्य में स्थित है? गोवा में है। नेक्स्ट है in which country there are maximum number of Ramsar site? तो किस देश में सर्वाधिक रामसर स्थल है? तो राइट आंसर क्या हो सकता है? यूनाइटेड किंगडम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉर्बेट नेशनल पार्क ये किस राज्य में स्थित है? Corbett national park, Corbett national park है आपका उत्तराखंड में। नेक्स्ट है Alibag, Alibag white onion is recognised as a GI tag from which state it belong to? Okay, तो अलीबाग के सफेद प्याज को जीआई टैग के रूप में मान्यता प्राप्त है। यह किस राज्य से संबंधित है? तो महाराष्ट्र से। नेक्स्ट है Shiv Kumar Sharma is associated with which instrument? Shiv Kumar Sharma, Shiv Kumar Sharma किस वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? तो आप जानते हैं कि संतूर होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है कोणार्क डांस फेस्टिवल ये किस राज्य में सेलिब्रेट किया जाता है? कोणार्क डांस फेस्टिवल ये भी सिंपल क्वेश्चन है, उड़ीसा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the only large river in the Indian desert? Okay, तो निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय मरुस्थल की एकमात्र बड़ी नदी है? तो राइट आंसर क्या होगा? लूनी नदी, ठीक है, लूनी रिवर। नेक्स्ट है which of the following substance is insoluble in water? अघुलनशील इसमें से कौन सा पदार्थ है?
इनसॉल्युबल? तो राइट आंसर होगा चॉक पाउडर। नेक्स्ट है at which Buddhist site of India did Gautam Buddha first preach the Dharma? Okay, तो भारत के किस बौद्ध स्थल पर गौतम बुद्ध ने सबसे पहले धर्म का उपदेश दिया था? उस जगह का नाम है सारनाथ। नेक्स्ट है the Treaty of Lahore was signed in 1846 between the British Empire and which? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Treaty of Lahore. Right answer होगा महाराजा दुलीप सिंह। नेक्स्ट है what is the sex ratio of India as per census 2011? तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात लगभग कितना है? लगभग है आपका 940 फीमेल पर 1000 मेल। नेक्स्ट है what is the chemical formula of baking soda? Baking soda का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ये आप जानते हैं बेकिंग सोडा का क्या है, NaHCO3। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per census 2011 which of the following is India's most populated metropolitan city? Okay, तो इसमें से कौन सा है मोस्ट पॉपुलेटेड मेट्रोपॉलिटन सिटी, वो कौन सा है? तो मुंबई है। Chemical name of the ionic compound NaCl। Okay, तो आयनिक यौगिक NaCl का रासायनिक नाम क्या है? रासायनिक नाम है सोडियम क्लोराइड। नेक्स्ट है who among the following Mauryan ruler fought the Kalinga war in 261 BC? तो ये जो कलिंग युद्ध हुआ था इसमें शासक कौन थे? तो अशोक थे। नेक्स्ट है India is bordered by Myanmar in the dash. तो भारत डैश में म्यांमार से घिरा है, किस साइड से घिरा है? तो ईस्ट से। नेक्स्ट है रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम यानी कि REGP was launched in which year? Okay, ग्रामीण रोजगार सृजन कार्यक्रम डैश में शुरू किया गया था, 1995 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट है आपका Yamini Krishnamurthy is known for which classical dance form? Yamini Krishnamurthy किस शास्त्रीय नृत्य शैली से नृत्य शैली के लिए जानी जाती हैं? तो भारतनाट्यम और कुचिपुड़ी डांस के लिए। नेक्स्ट है Bharatanatyam is a classical dance form of which Indian state? Bharatanatyam किस भारतीय राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो तमिलनाडु का ये शास्त्रीय नृत्य है भारतनाट्यम। नेक्स्ट है in which state of India is Saga Dawa और the triple blessed festival celebrated?
सागा दावा या ट्रिपल ब्लेस्ड फेस्टिवल भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका सिक्किम में। नेक्स्ट है which of the following is an indirect tax in India. तो इनडायरेक्ट टैक्स जो है इसमें से कौन है? अप्रत्यक्ष कर, तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है। नेक्स्ट है भारत का राष्ट्रीय प्रतीक किस दिन अपनाया गया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है वर्ल्ड वाटर डे, ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? विश्व जल दिवस, ठीक है, ये कब मनाया जाता है? जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। ओके, नेक्स्ट है in which in which year was the lottery regulation act passed? Lottery regulation act किस वर्ष पारित किया गया था? तो 1998 में जो है पारित किया गया था लॉटरी रेगुलेशन एक्ट। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the secret of the Veda, ठीक है, इसके ऑथर कौन है? The secret of the Veda पुस्तक के लेखक कौन है? इनका नाम क्या है? श्री अरविंदो जो है इनका नाम है। नेक्स्ट है what is the name of the compound having the formula C H three C H two O H. तो ध्यान से देखिए और इसका बताइए इसका आंसर क्या होगा। C H three C H two O H जो है ये किसका जो है फॉर्मूला है? ये है आपका किसका? तो इथेनॉल का फॉर्मूला है, ठीक है। नेक्स्ट है Musi river is a tributary of which of the following rivers. तो मूसी नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? किस नदी की यह सहायक नदी है मूसी? मूसी आपका हो जाएगा कृष्णा का, ठीक है। नेक्स्ट है in which of the following Indian states will you find the Buxa fort. Okay, तो बक्सा फोर्ट ये आपको किस राज्य में मिलेगा? वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट है आपका the effort of Siddhendra Yogi have brought glory to the dance form called dash. तो सिद्धेंद्र योगी के प्रयासों ने डैश नामक नृत्य रूप को गौरवान्वित किया है। किस डांस को किया है? तो कुचिपुड़ी। नेक्स्ट है the Deomali is the highest mountain peak of dash. तो राइट आंसर क्या होगा? उड़ीसा। नेक्स्ट है which of the following is the UNESCO recognised dance form. निम्नलिखित में से कौन सा यूनेस्को द्वारा मान्यता प्राप्त नृत्य शैली है? तो कलबेलिया होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है what was the first name of the Mughal emperor Babur. ठीक है, तो मुगल बादशाह बाबर का प्रथम नाम क्या था?
प्रथम नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जहीरुद्दीन जो है ये है नाम बाबर का। नेक्स्ट है dash is a vocal form of music from the state of Punjab. Punjab राज्य का संगीत का एक मुख्य रूप है कौन सा? तपा। नेक्स्ट है who among the following was the first doctor Shanti Swarup Bhatnagar awardee. तो डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो पहले विजेता है उनका नाम क्या है? उनका नाम है K S Krishnan. Next question है the term checkmate is used in which of the following sports. तो चेकमेट का इस्तेमाल किया जाता है चेस में। नेक्स्ट है A M Subramaniam was an exponent of the dash a musical instrument. तो ई एस सुब्रमण्यम एक संगीत वाद्य यंत्र डैश के प्रतिपादक थे, किसके? तो घटम के। ठीक है, घटम होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है the correct chemical formula of nitromethane. तो नाइट्रोमीथेन का सही रासायनिक सूत्र क्या है? नाइट्रोमीथेन का फॉर्मूला का नाम क्या है? C H three N O two, C H three N O two formula है। नेक्स्ट है हॉकी मैदान का आयाम क्या है? ठीक है, डायमेंशन क्या है हॉकी के फील्ड का? हॉकी के फील्ड का डायमेंशन क्या है? तो ये हो जाएगा आपका 91.4 इंटू फिफ्टी फाइव मीटर। ठीक है, 91.4 इंटू फिफ्टी फाइव मीटर। नेक्स्ट है आपका Chutka atomic power plant is situated in which of the following states. Chutka परमाणु ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In which of the following years was the Reserve Bank of India nationalised. तो किस वर्ष भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? तो ये 1949 में किया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है पिचोला लेक ये कहाँ पे, किस राज्य में है, स्थित है? पिचोला, पिचोला लेक जो है ये है राजस्थान में। नेक्स्ट है which of the following disease is caused by fungus. तो फंगस के कारण होने वाले जो है बीमारी है वो कौन सा है डिजीज? तो ये है आपका रिंग वॉर्म, दाद, दाद खाद खुजली। नेक्स्ट है आपका which of the following states is the dance form Powadas associated. तो ये है आपका महाराष्ट्र। नेक्स्ट है fundamental duties of citizens were added to the constitution of India in the year. ठीक है, नागरिकों के लिए जो मौलिक कर्तव्य है उसको भारत के संविधान में किस वर्ष जोड़ा गया था? तो राइट आंसर क्या होगा? 1976। Khilji dynasty ruled over Delhi from dash. तो खिलजी वंश ने दिल्ली पर शासन किया था कब से कब तक? तो बारह 1190 से 1320 तक किया था खिलजी डायनेस्टी ने। नेक्स्ट है Mando is a form of folk song from the state of dash. Mando dash राज्य के लोक गीतों का एक रूप है मांडो, गोवा का। ओके, नेक्स्ट है which of the following dance form is popular in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का इसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट डांस है हिमाचल प्रदेश का? राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाटी। ठीक है, नटी जो है ये डांस हिमाचल प्रदेश का। नेक्स्ट है होम रूल आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? ओके, होम रूल मूवमेंट ये कब स्टार्ट हुआ था? तो 1916 को स्टार्ट किया गया था होम रूल मूवमेंट। नेक्स्ट है आपका मडई फेस्टिवल, ये किस राज्य में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है किस राज्य में? तो छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है मदई फेस्टिवल। नेक्स्ट है which of the following rivers form Kunchikal waterfall in Karnataka. तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी कर्नाटक में कुंचिकल जलप्रपात बनाती है? तो ये बनाती है कौन सी river? Varahi. Okay, next question है आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे सिचुएटेड है? ठीक है, विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? ये स्थित है आपका जिनेवा में। नेक्स्ट है आपका भद्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये किस भारत के किस भाग में स्थित है? भद्रा वन्य जीव अभयारण्य भारत के किस भाग में स्थित है? कर्नाटक में। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? असम में स्थित है ये। नेक्स्ट है आपका लखवार डैम किस राज्य में स्थित है? लखवार डैम, लखवार डैम जो है ये है आपका उत्तराखंड में। वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे ये कब मनाया जाता है? विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है C K Naidu cup is associated with which sports. C K Naidu cup किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित है C K Naidu trophy. Next है सिरोही नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? सिरोही नेशनल पार्क, सिरोही आपको है मणिपुर में। नेक्स्ट है valley of flower national park, ये कहाँ पर सिचुएटेड है? Valley of flower national park तो ये है उत्तराखंड में। नेक्स्ट है आपका Shigmo is a popular spring festival celebrated in, तो सिग्मो एक लोकप्रिय वसंत उत्सव है जो कहाँ पे मनाया जाता है? गोवा में मनाया जाता है Shigmo. Rani Rampal is associated with which sports. Rani Rampal किस खेल से जुड़ी हैं? तो ये हॉकी से जुड़ी हैं। वर्ल्ड ओशियन डे ये कब मनाया जाता है?
विश्व महासागरीय दिवस ये कब मनाया जाता है? तो 8 जून को। National heritage animal of India, Bharat का राष्ट्रीय विरासत पशु क्या है? वो है एलिफेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो what is the state animal of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh का स्टेट एनिमल क्या है? आंध्र प्रदेश का स्टेट एनिमल है ब्लैक बक। ओके, तो ये रहे top 100 MCQ question of static GK. आपका कितना स्कोर आया है ये आपको कमेंट करके बताना है। बाकी एक क्वेश्चन और आपसे मैंने आपसे पूछा था गवर्नर का नाम, वो भी आपको कमेंट करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट.